हाई फ्रेंड्स चलिए आज हम घर पर लादी पाव बनाएंगे और ये लादी पाव बहुत बढ़िया बनते हैं क्लाइमेट अभी बहुत खराब चल रहा है तो ऐसे में बेकरी से हम ला नहीं सकते हैं तो घर पर फ्रेश बनाएं और फ्रेश खाएं ये रेसिपी बनाते वक्त अगर आपको कोई प्रॉबलम आती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं मैं जरूर सॉल्व करूंगी तो एक बोल के अंदर हमने दो टीस्पून के जितनी शक्कर डाली है दो टीस्पून के जितना इंस्ट ड्राइ इस्ट डाला है और इसे डालके हम इसमें एक कप के जितना गुन-गुना दूट डालेंगे तो दूट का गुन-गुना होना बहुत जरूरी है तो ही इस्ट ए जाग बन जाएंगे इसका मतलब कि इस्ट एक्टिवेट हो गया है और अगर ऐसा ना हो तो आप यह मिक्सचर फिर से बनाए और इस्ट नया यूज़ करें अब एक चलनी रखेंगे एक बोल के उपर और डेड़ कप के जितना हम मैदा डालेंगे और डेड़ कप के जितना हम गेहू का आटा डालेंगे फ्रेंट्स मैंने यहां पे सिर्फ मैदा से कैसे बनाना है पाव वो भी रेसिपी शेयर की हुई है आपको एंड स्क्रीन पे या आई बटन में रेसिपी मिल जाएगी अब यहां पे हम स्वाद अनुसर नमक डालेंगे और इसको हम चान लेंगे चानने से इसमें एरेशन फॉर्म होता है तो चान के ही आटा लें और यह जो बड़ा बचा है इसे हम डिसकार कर देंगे तो अब इस्ट चेक कर लेंगे तो यह देखिए इस तरीके से जाग आ गये हैं इसके उपर इसका मतलब कि इस्ट बहुत अच्छे से एक्टिवेट ह अब इस मिक्स्चर को हम आटे में डाल देंगे और हमें आटा गूनना है तो आटा गूनते वक्त आपको यह ध्यान रखना है कि आटा नरम गूनना है जैसे जो रोटी का आटा होता है उससे भी आटा नरम होता है तो यह हमारे पाव फूलेंगे और अंदर से क्रमली बनें तो यहां पे हलके हलके हातों से इस तरीके से पहले मिक्स कर ले और फिर इसका आटा गून दे तो यहां पे थोड़ा सा हम पानी भी यूज करेंगे आप चाहें तो वाम मिल्क भी यूज कर सकते हैं पर वाम मिल्क जादा अगर यूज करते हैं तो पाव डेंस बन जाते हैं है तो बेटर है के आप पाणी ही यूस करें यहां पे, थोड़ा सा पाणी मैंने और डाला है, स्माकोका अज़ में भी करेंगे, और आज मैं यहां पे बटर यूज नहीं कर रही हूं, बटर की जगह पेorry में औलिव आफ्ड यूज क कर रही हूं, तो औलिव आफ्डी यूज क fare जाल दूँगी और इसे एक बार फिर से अच्छे से हम गून लेंगे तो यह एकदम नरम आठा है और इसे मिक्स करके अब हमें इसका गोला सा बनाकर इसे रख देना है एक गंटे के लिए इसे हम प्रूफिंग बोलते हैं तो एक गंटे के बाद आप जब देखेंगे तो यह डबल साइज में हो जाएगा इसको हम क्लिंग रैप कर देते हैं आप चाहें तो कोई भी नैपकिन या टॉवल भी रखकर इसे रख सकते हैं कोई गरम जगपे रखें जिससे के यह इस्ट अच्छे से और भी एक्टिवेट हो जाएगा और आटा अच्छे से फूलेगा गंटे के बाद आप देखेंगे तो आटा एकदम बहुत अच्छे से फूल गया है डबल हो गया है साइज में तो इसे हम पंच करेंगे पंच करने से इसके अंदर जो एर होती है वो निकल जाती है और यह देखिए इस तरीके से यह जाली बन जाती है इसका मतलब कि हमारा इस्ट बहुत अच्छे से अक्टिवेट हो गया है और पाव बहुत अच्छे बनने वाले है अब इसे हम थोड़ा सा मिक्स करेंगे और आधा टीस्पून के जितना मैं ऑलिव और डालूंगी इसे ठीक करने के लिए और फिर हम इसे एक चॉपिंग बोर्ड पे ले लेंगे और इसके इक्वल पाट्स कर देंगे तो अब साइस जो है वो आप अपने चोईस के कोडिंग बड़ी छोटी कर सकते हैं मैंने इतने मेजरमेंट में आट पाव बनाए है तो फ्रेंस जैसे जैसे आप आटे को ठीक करेंगे वैसे वैसे आपको पता चलेगा कि आटे का जो बहुत अच्छा होता जाता है इस तरीकी से बहुत बड़ा गोला बना कर चौपिंग बोर्ड पे रखें और इसे इक्वली डिवाइड कर दें और फिर हम एक एक लोई बनाएंगे इसकी तो लोई जो है वो कैसे बनानी है इसको कैसे फोल्ड करना है वो मैं बताऊंगे तरफ टक करते जाएंगे तो ये पाओ बेक होते समय खुलेंगे नहीं तो इस तरीके से अंदर टक करें इसको और इसको राउंड बना दें राउंड बनाने के बाद हम इसे बेकिंग ट्रे में रखेंगे जो हमने ग्रीज की थी और इसी तरीके से हम सारे गोले बना देंग और गुले बनाने के बद इस ट्रे में रखने के बाद हमें 20 मिनिट के लिए इस ट्रे को ढखन लगा कर रख देना है ताकि ये हमारा सेकिंड प्रूफिंग हो सके तो पाओं में दो प्रूफिंग लगता है एक हम जब आटा गुनते हैं तो वो आटा जो होता है उससे हम प्रूफ करते हैं यानि कि वो डबल साइज में हो जाता है उसके बाद में हम गोले बनाके फिर से 20 मिनिट के लिए इसे प्रूफ करते हैं और तबी भी आटा फूल जाता है तो इस तरीके से आप इसे सेट करकर रग दें ट्रे में तो यह मैंने सारे गोले बना दिये हैं यहाँ पे और इसे टॉवल से ढखकर हम रग देंगे फिर से गरम जग़ पे 20 मिनिट के लिए 20 मिनिट के बाद आप देखेंगे यह बहुत अच्छे से फूल गए हैं तो अब यहाँ पे हम मिल्क वाश करेंगे अगर आप एग खाते हैं तो एग वाश भी कर सकते हैं मैं यहाँ पे मिल्क वाश कर रही हूँ इससे पाव के ऊपर जो कलर आता है ब्राउनिश वो बहुत अच्छा आता है तो इस तरीके से milk wash कर लें सारे पाव को और तब तक oven को भी preheat कर दे 150 degrees पे और फिर ये पाव बेक कर दे 15 से 20 मिनिट के लिए या 25 मिनिट के लिए जब ये उपर का हलका सा color golden हो जाता है तो बाहर निकाल दे अब इसे हम butter से grease करेंगे पाव को तो देखिए कितने अच्छे बेक हुए है ये और इसके उपर हम एक गीला napkin रखेंगे ताकि जो पाव है वो नरम हो जाए थोड़े से ये जब बेक होते हैं तो ये कड़क हो जाते हैं तो जब आप towel रखेंगे तो ये फिर से नरम हो जाएंगे अब मैं आपको बता रही हूं texture इसका तो friends आपको ये recipe कैसी लगी अच्छी लगी हो तो family friends में share कीजिए और अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को like करें share करें subscribe करें ऐसी ही recipes मैं लिखके आती रहूंगी आपके साथ तो देखिए इसका texture कितना बढ या बना है और ये खाने में उतने ही ला जवाब है तो इस recipe को आप ज़रूर try करें और मुझे comment section में बताएं आपको ये recipe कैसी लगी मिलती हूं healthy new recipes के साथ एक cut करके भी आपको मैं बता रही हूं कि ये पाओ देखिए अंदर से कितनी बढ़िया इसकी जाली बनी है घर पर बहुत अच्छे बनते हैं एकदम hygienic तरीके से हम बनाते हैं और खाने में भी बहुत tasty बनते हैं आप चाहे तो इस recipe को double कर सकते हैं मैंने यहाँ पर ये पाओ पाओ बजी के साथ सर्व किये थे आप चाहे तो बड़ा पाओ के साथ भी ये पाओ बना सकते हैं तो friends मिलती हू thank you, take care, good bye